नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मीन राशि वालों 2021 भविष्यफल। ये वर्ष आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। कैसे? तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, वैसे तो 2020 तो अब बीतने ही वाला है, लेकिन 2021 का हर किसी को इंतजार है कि इस बार जो हुआ सो हुआ, अब 21 में क्या मिलेगा शनिदेव का साथ, क्या बरसेगा देवगुरु का आशीर्वाद। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, धन की बात करें सबसे पहले तो आपके एकादश में भाव में बैठे हुए हैं शनिदेव। अब ग्यारहवें भाव में बैठकर आपको शुभ फल देंगे, क्योंकि इस समय अभी तक जो आपके जीवन में आमदनी के स्रोत लगभग गौन हो चुके हैं, जो आपके धन आते आते कहीं रुक जाते हैं, जो आपकी सेविंग खत्म हो रही है ना, अब शनिदेव आपका झोली भरेंगे, क्योंकि आपके अस्थायी इनकम के ढेर सारे योग बन रहे हैं, जिसके कारण धन की स्थिति में सुधार भी होगा और धीरे-धीरे बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। मंगलदेव शुरुआत में आपके धन भाव में रहेंगे, जिसके कारण धन के मामलों में आप लकी बने रहेंगे। वैसे तो आपका जो धन खर्च करने की प्रवृत्ति है ये आपको परेशानी में डाल सकता है, थोड़े से इस पर तो अंकुश लगाना होगा, क्योंकि यहाँ आपको धन बचा पाने में मंगलदेव आपकी हालांकि सहायता करते नजर आएंगे। और अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर के महीने तक थोड़े से बदलाव होंगे धन के मामलों में, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके बारहवें भाव में अब यहाँ पर होने से खर्च भी ज़्यादा होगा। आपके ही राशि के स्वामी हैं और जब यहाँ बैठ जाएंगे तो खर्चे तो होंगे। अब ऐसे में इस समय आप अपने धन को बचाने में आपको बहुत ज़्यादा मशक्क़त करनी होगी, बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करनी होगी। हालांकि आर्थिक स्थिति इस बीच जब वो देवगुरु हालांकि अभी तो मकर में आएंगे, लेकिन इसके बाद वो वक्री होंगे, तो वो चीज़ें वहाँ पर आपको करीब चार पाँच महीने थोड़ा सा ध्यान देना होगा। लेकिन चलिए उतने लंबे समय में नहीं जाते हैं। लेकिन हाँ, इस 2021 में आपको प्रॉपर्टी का सुख मिलता दिखता है। आप अपना मकान या अपनी भूमि, भवन, जायदाद संबंधी सुख भोग सकते हैं, क्योंकि शनिदेव का आशीर्वाद बरसेगा। अगर कोई विवाद चला आ रहा था किसी पुश्तैनी प्रॉपर्टी या कोई भी प्रॉपर्टी को लेकर, तो उसमें सफलता भी आपको मिलेगी। और यहाँ धन के मामलों में आप बड़े लकी रहने वाले हैं, क्योंकि इस समय आपको यहाँ देखिए अपना मकान, अपना वाहन, लगभग सब कुछ मिलेगा। सबसे अच्छा क्या होगा कि जीवन साथी के माध्यम से आपको लाभ हो रहा है। यानी 2021 में जीवन साथी का जो भाग्योदय होगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा खुशी लेकर आएगा। तो इस समय आपका जो करियर में आप जो भी काम कर रहे हैं, जोखिम लेने से मत डरिए, क्योंकि आपका भी भाग्य अब साथ देगा और शनिदेव का भी आशीर्वाद है। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए अभी तो 2020 में जो पढ़ाई हुई सो हुई, लेकिन देखिए यहाँ पर क्या होगा ना कि शनिदेव की जो दृष्टि है वो पंचम भाव पे, अब पढ़ाई लिखाई में थोड़े बहुत अवरोध आएंगे, तो मेहनत करने से नहीं घबराना है, क्योंकि कर्म फलदाता मेहनत का ही फल देंगे। और इस समय देव गुरु बृहस्पति की दृष्टि अप्रैल तक आपके शिक्षा में बहुत हद तक आपको मदद करते नजर आएंगे। तो चीज़ों को समझने में ज़्यादा मुश्किलें नहीं आएंगी, बस आपको ध्यान देकर पढ़ाई करते रहना है। दूसरे तरफ आपके लिए जब देवगुरु आपके एकादश भाव में जाएंगे ना, तो उनकी दृष्टि आपके पंचम भाव में होंगी, तब आपका मेहनत का फल आपको मिलने लगेगा एक बार फिर से। जो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करेंगे विद्यार्थी लोग, उनके लिए ये 2021 सुखद एहसास, सुखद पल लेकर आएगा। विशेषकर आपके लिए अप्रैल मई का महीना या फिर अगस्त सितंबर का महीना जो होगा ना, ये चार महीने ऐसे होंगे जब आपको आसानी से आप अगर कोई एग्जाम है तो वो क्लियर कर लेंगे, और अगर विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहेंगे तो उसके लिए भी शुभ संयोग बनेंगे, आप इसमें सफलता प्राप्त कर लेंगे। अब बात करते हैं आपके घर परिवार की। देखिए 2021 में पारिवारिक जीवन आपका अच्छा रहेगा, क्योंकि शनिदेव की कृपा से, कर्म फलदाता की कृपा से पारिवारिक जीवन खूबसूरत है। पैतृक संपत्ति तो मिलेगा ही, साथ ही आपको अगर आप यहाँ पर देखिए आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, आप अपनों के साथ खुश हैं, भाई बहनों के साथ रिश्ते बेहतर हैं, इस समय यात्रा के अवसर मिलेंगे। सितारों की चाल की बात करें तो माता पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, थोड़ी बहुत चीज़ें यहाँ पर परेशान करेगी पुराने रोग वगैरह से, हालांकि उनको मुक्ति मिल जाएगी, लेकिन फिर भी ध्यान बनाए रखें। पारिवारिक जीवन में खुशियां हैं, आनंद है। और वैवाहिक जीवन की बात की जाए तो देखिए तीसरे भाव में राहु, अब संतान को हर क्षेत्र में सफलता दिलवाएगा राहु। अब यहाँ पर आप खुश हो जाइए, क्योंकि संतान आपका तरक्की करेगा। अगर संतान आपका नौकरी करता है तो उन्नति करेगा, उसका प्रमोशन होगा, और अभी पढ़ाई कर रहा है तो अच्छे नंबर से पास होंगे। अगर वो कहीं बाहर में बड़े स्कूल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता है तो वो भी हो जाएगा। लेकिन किसी भी स्थिति में खुद को दुविधा में मत फंसने दीजिएगा और हर विवाद से अपने बच्चों को दूर रखें, नहीं तो उनके पढ़ाई पर इसका निगेटिव प्रभाव पड़ेगा। वैसे कोई खास विवाद नहीं होंगे, लेकिन फिर भी कहने का तात्पर्य उनको डिस्टर्ब ना करें। तो अगर हम आपके वैवाहिक जीवन की बात करें तो अपनापन बढ़ रहा है, मानसिक चिंताएं दूर होंगी, अपनों का प्यार मिलेगा। और इस समय थोड़ा सा सिर्फ आपको सितंबर और अक्टूबर के महीने में ध्यान देना होगा अपने दाम्पत्य जीवन का।
अब दूसरी तरफ देखिए, जो संतान प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं उनके लिए बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। तो आप 2021 में आपको संतान का सुख, वैसे तो अभी भी अच्छे योग बने हुए हैं आपके लिए, तो आप प्रयास जरूर करें, डॉक्टर के संपर्क में रहें। बात करते हैं मीन राशि वालों के लव लाइफ के बारे में। हालांकि 2021 बहुत अच्छा हम नहीं कह रहे हैं, लेकिन हाँ, शनिदेव की दृष्टि पंचम भाव पर है, थोड़ी बहुत समस्याएं आएंगी और थोड़ी बहुत उतार चढ़ाव होंगे, लेकिन देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि के कारण लव लाइफ में, लव रिलेशनशिप में हो सकता है एक दूसरे के साथ आप रहना पसंद करें, एक दूसरे से विवाह करने की सोचें। ये चीज़ें हो रही हैं। परिवार वालों से बातचीत करके आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ किसी बात को लेकर सितंबर, अक्टूबर और नवंबर का जो महीना है, करीब ढाई महीने का वक्त ऐसा रहेगा जब आप लोगों में थोड़ी सी किसी बात को लेकर टेंशन बढ़ेंगे। तो लव रिलेशनशिप में, रिश्तों में झगड़े, लड़ाई या अहंकार को मत आने दीजिएगा। लेकिन जून और जुलाई का महीना जो है वो इस समय आपके लिए सबसे ज़्यादा सावधानी का है, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा ना, अहंकार, मैं बड़ा तुम बड़ा जैसी चीज़ें होती है ना, हम बोल रहे हैं तो हम ही सही हैं, आप गलत हो, तो ये चीज़ें मत लाइए। अगर प्यार है तो चीज़ों को एक्सेप्ट करें। अब तो यहाँ पर कुछ चीज़ें आपके अनुकूल नहीं भी जा रही हैं तो उन चीज़ों को आपको ठीक करना होगा। लेकिन आपके स्वास्थ्य की बात करें तो आपके लिए स्वास्थ्य के हिसाब से समय अच्छा है। देवगुरु जो आपके राशि के स्वामी हैं बारहवें भाव में होंगे, तब थोड़ा सा आपके स्वास्थ्य में हानि हो रही है, शारीरिक कष्ट होंगे, तो अपना ध्यान रखें, बाहरी खाना वगैरह खाने से बचें, हेल्दी डाइट अपनाएं और योगाभ्यास करना, सुबह शाम टहलना, इन चीज़ों को ध्यान में रखें। अगर कोई मेडिसिन खाते हैं तो समय पर दवाइयों को लें। क्या करेंगे? सबसे पहली बात तो आपके इष्ट देव हैं शिव जी। नमः शिवाय का जितना ज़्यादा जप कर सकते हैं कीजिए, आपको लाभ होगा। संभव हो तो पांच मुखी रुद्राक्ष, एक रुद्राक्ष आप पहनना है आपको लाल धागे में, पहले शिव जी को अर्पित कर दें शिवलिंग के पास जाकर, उसके बाद अपने गले में सोमवार के दिन ही धारण करें। और हमेशा ही अपने पास पीली हल्दी की गांठ या फिर पीला रुमाल अपने पास रखिएगा, जिससे कि आपका भाग्योदय हो। इस समय हनुमान चालीसा पढ़ना भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप चाहें तो यहाँ अगर आपको लगेगा कि शनिदेव थोड़ी सी परेशानी दे रहे हैं, तब आप ओम शं शनैश्चराय नमः का जप शाम के समय कर सकते हैं, कम से कम 21 बार रोज। हर हर महादेव।